नमस्ते दोस्तो आपका मेरे यूट्यूब चैनल लिलीफाई नॉलिज में फिर से पस्वागत है मैं शुपराज आपके लिए फिर से संडी स्पेशल यानिकी अनिमल स्पेशल लेकर आ गई हूँ तो आएए जानते हैं कुछ अजीव गरिप अनिमल्स के बारे में पहला दोस्तो क्या आप पैरो, सुरुफे, मेनस सपा के बारे में जानते हैं जिसका आर्थ है बगर और सामाने यह दक्षिन सुमात्रा प्रांत के साथ सीमा के आसपास लालांग प्रनाली की एक सहयक नदी संभवतर से टांग नदी से जामी प्रांत वाज सुमात्रा इंडोनेशिया में एकत्र होने के लिए जाना जाता है यह एक्वेरियम फिश है जिसकी रख रखाव बहुत ही स्वाभाविक और विशेश रूप से की जाती है इसे अकेली या छोटी शांतिपोन साइप्रिनेडर्स जैसे बोरारस या सुन्दा दानियों इस पीपी के समों के साथ रखा जाता है इसी तरह बिभिन एक साथ नहीं रखा चाना चाहिए क्योंकि कई मादाओं को अलग करना बहुत मुश्किल है और कुछ निसंद है या संकरन करने में शक्षम है यदि आप चाहे तो एक मिश्रित लिंग समों को बनाए रखा चाह सकता है हाला कि अधिकांश प्रजनक इसे यौन जोडे में बनाए रखना पसंद करते हैं क्योंकि कुछ सुलना तलना अपने माता बिदा के साथ जीवित रहत सकते हैं पूर्षों में प्रिष्टिय गुदा और दुम के पंखों में एक पतली सफेदी से नीले रंग का मारजिन होता है जो एक काले रंग की उप पटी के साथ आंतरेक रूप से एक इंद्र धनुशी नीले या नीले हरे रंग की पटी से घिरा होता है इन पंखों का सामिपस्त भाग काला है और प्रिष्टिय के पीछे के नीचले की नारों में कभी-कभी एक छोटा नीला या इंद्र धनुशी पैच होता है पेल्विक पंख लगबग काले इंद्र धनुशी नीले रंग के होते हैं जो सफेद फिलामेंस टिप के साथ होते हैं जबकि पैक्टरल पंख हाईलीन होते हैं विवाहेतर पुरुष समगर रूप से अधिक तीवर रंग पैटर्न प्रदर्शित करते हैं मादाय बहुत कम रंगिन होती है और प्रिष्टिय गुदा और दुम के पंखो में रंगिन बेंट की कमी होती है विवाहेतर मादाय अपने दिकांश शिन्न को खो देती है और एक हल के बेज रंग का पैटर्न लेती है असाथी नर और मादा दोनों आखों की मादन से चलने वाली एक तीरची अंधेरी पट्टी का प्रदर्शन करते हैं उधारन के लिए दोनों लिंग मूड के आधार पर तीरी से रंग बदलने में शक्षम होते हैं और आक्रमा कोने पर काफी गहरा रंग दिखाता है या आम तर पर छोटी गुफा या पत्ती कुड़े के बीच में पैदा होते हैं और अंडे और बच्ची की देखभाल के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार होते हैं यौन सक्रिय पुरुष छोटे शेत्रों का निर्मान करते हैं के इंद्र में एक छोटी सी कुफा होती है जो आम तर पर प्रकृती में पत्ती कुड़े से बनती है हाला के एक्वेरिया में किसी भी उप्योग संद्रश्ना को चुना चाह सकता है फ्राई मोबाईल के साथ लगभग चार से छी दिन बाद इंक्युबेशन आम तोर पर 24 से 34 घंटेक तक का होता है दूसरा दोस्तों क्या आप चित्तिदार नीली आग के बारे में जानते हैं चित्तिदार नीली आग परिवार की सीडो मुगी लीडे में मचली की एक प्रजाती है या पापवानियोगेनी और उतरी और श्रिया के मोलेवासी है या आसानी से कैद में रखा जाता है और इसे एक छोटे से मीठे पानी के एक्विरे में रखा जा सकता है मैक्स कार बिलहेम वेबर ने 1911 में अरुदीप सम्मों में ट्रांगंदीप से एकतर किये गए नमोनों से सीडो मुगी गर्टुडे का वर्णन किया इसका नामांकरन डॉक्टर हीउगो मार्टन की पत्नी गर्टुड के सम्मान में किया गया जिनने 1907 और 1908 में एपो का दौरा किया था सामान नमस में चित्तिदार नेली आंग, नाजुक नेली आंग, गर्टुटकी नेली आंग और उत्रे नेली आंग शामिल है चित्तिदार नेली आंग का शरीर आंग तोर पर 295 सेंटिमेटर तक या शायद ही कभी 3 सेंटिमेटर तक लंबा होता होगा समगर रंग हलके चानली सफीद के लिए पारदर्शी होता है कभी-कभी तन या पीले रंग के टिन के साथ शरीर के पिछले आदे हिस्से को तर तीन शैतिज काली रेखाओं से चिनित किया गया है जो पूर्वकाल में धब्बो में तोर जाते हैं पंक काले निशान के साथ पीले होते हैं शरील का आकर, रंग और आकर इसकी सिमा में बिन्न होता है अरूद्वीप समू की मशलियां पड़ी होती है डॉर्विन के आसपास की शेत्रों में नारंगी पेक्ट्रोलर पंक होते हैं अरूद्वीप समू अरूद्वीप समू अरूद्वीप शेत्र और अश्रेलिया में के प्यार प्रायदिप में नदियों में पाई जाती है इनके आवास में धीमी कती से चलने वाली छोटी धाराय शामिल है जो अकसर साथ सेंटीमीटर से कम गहरी फुल और मेली लुकाया पाउंड़नस दलदल शामिल है विपी एच 3.68 से 9.4 के पानी में पाई गये हैं हाला कि इसके आहार का बहुत कम अध्यन किया गया है सेवाल और छोटे अक्वेशोर किया इसका एक बड़ा हिस्सा बनाते हैं हाला कि जंगली में इसके प्रजनन विवार के बारे में बहुत कम जानकारी है चित्ती दानीली आखे कैद में आसानी से प्रजनन करती है तीसरा दोस्तों किया आप क्लाउन ट्रिगर फिश यानि कि जोकर ट्रिगर फिश के बारे में जानते हैं जिसे बिग्च पॉर्टे ट्रिगर फिश की रूप में चाना जाता है बालिस्टीडे परिवार से सम्बन्दित एक तलहटी समुदरी मशली है या आम तोर पर ट्रिगर फिश कहा जाता है या ट्रिगर फिश एक मचली है जो 50 cm तक बढ़ सकती है इसकी शरी में एक स्टॉक की उपस्तिती, अंडाकार, आकार और बाद में संकुच होती होता है सिर बढ़ा है और शरी की लंबाई की लगबग एक दिहाई का प्रत्मिक गुपब करता है मूँ छोटा टर्मिनल और मजबुत दाध होते हैं पहला प्रिश्टिय पंग त्रीन रियरों से बना होता है जिन में से एक लंबा और मजबुत होता है यह सीदा है और एक प्रिश्टिय खांचे में चिपा हुआ है प्रिश्टिय रियर के इस सेट ने एक ट्रिगर पनाले की रजना की जो की परिवार बली स्टिडी से एक विशिष्टा है दूसरा प्रिश्टिय पंग आकार और आकर में गुदाफिन के समान है जो सममित प्रोप से इसके विपरित है पहले प्रिष्टिय पंक एक उदर फलाओं में कम हो जाता है प्रिष्टिय पंक एक उदर फलाओं में कम हो जाता है प्रिष्टिय पंक एक उदर फलाओं में कम हो जाता है जो की तेंदू के पैटरन को याद दिलाने वाले नेटवर्क की तरह आकरशित होता है मुझ के चार और एक पीली रंकी अंगोटी होती है जो एक और सफेद अंगोटी से खिरी होती है आखो किस तरह की ठीक नीचे एक सफेद पट्टी तूतन की सवारी करती है दूसरा प्रिश्टियोपंक और गुदापंक सफेद होते हैं और उनके आधार पर एक पीले रंकी रेका के साथ रेखांकीत होते हैं दूम की पेंडून कल के शिषषभाग पर एक पीले रंका दब्बा होता है और इसमें काटेदा तराजू के तीन शैतिस सेट होते हैं दूम फिन इसकी केंदर में पीले रंका और काला किनारा होता है किछोरों के पास एक काले रंकी प्रिष्ट्य बुमी का रंग होता है जो छोटे सफेद दब्बों से गिरा होता है दूदन का सीरा और पहरे प्रिष्ट्य पंक का आधार पीला होता है जोकर टुगर फिश, हिंद महासागर के उशनकटी बंदिया और उपशनकटी बंदिया जल और पश्चिमी प्रशांत महासागर में व्यापक रूप से वित्रित है यह आम तर पर 75 मीटर की गहराई तक साफ पाने के साथ बहरी रीफ ढलानों के साथ पहा जाता है किश्वर आम तर पर गुफाया ओवर हैंक्स के करीब 20 मीटर से कम आश्रे में रहते हैं चोथा दोस्तों क्या आप मेलानो टेनिया दुबॉलाई के बारे में जानते हैं मेलानो टेनिया दुबॉलाई क्रिमसन स्पॉर्टेट रेन्वो फिश जिसे आम तर पर डबॉले के रेन्वो फिश के रूप में चाना जाता है तटिया पूर्वी औस्ट्रेलिया के लिए मीठे पानी की मश्री की एक प्रजाती है M.Duboli को 20 सदी की सुरुआत से एक्वेरिय मश्री की रूप में भी रखा गया था नर M.Duboli अधिकतम शरीर के लंबाई 12 सेंटीमेटर तक पहुंचते हैं लेकिन आम तवर पर 10 सेंटीमेटर से कम होते हैं जबकि महिलाएं आम तवर पर छोटी होती हैं उनके पास एक पतला और संकुचिस चरिर का आकार है और दो प्रिष्टिय पंग एक साथ बहुत करीब है पहला दूसरे से बहुत चोटा है उनके पंग का रंग सपश से पीले से लाल तक भिन होता है जिसमें लाल दब्बे और गहरे किनारे होते हैं जो स्पॉनिंग अतिविदियों के दौरान पुर्षों में तीवर रूप से काले हो जाते हैं बड़े नर मादाओं से उनके चमकीले रंगों से अलग होते हैं और दूसरे प्रिष्टियों और गुदा पंगों में पश्चु किनारे के बढ़ाओं से पहचाने जा सकते हैं मादाओं में गोल्ड प्रिष्टियों और गुदा पंग होते हैं जो छोटे होते हैं और गहरे किनारों की कमी होती है, लाल रंग एक प्रमुक स्थान पर देखा जा सकता है, संचालन आम तोर पर शरीर, गहरे नीले या पिले रंग के टन के मादम से चांदी नीला या हरा होता है, स्केल पंक्तियों को संकिर्न, पीली रेखाओं के साथ छिन्हित किया जाता है, और नारंगी से शांदार लाल तक मड़ा जाता है, वे एक तिस्त्रित भोगलिक्षीमा में काफी रंग बिनत्ता प्रदर्शित करते हैं, यह सरवाहारी है और उनके आहार में सभी प्रकार की खादेपदार शामिल है, विशेश रूप से अकशे रिप्की और सहवाल और कै प्रदर भोजन खाते हैं, वे खुले पानी को पसंद करते हैं और जल्मगन लॉग और उपसत्व वनस्पति के आसपाद छोटे शम्मू बना सकते हैं, ब्रिजबन में आम बेंडेट मच्छर के लार्वा का सेवन कने पर शुरू की गई, पूरी मच्छर मच्छली के साथ चोह देशी मच्छली प्रजातियों के तुलना करने वाले एक नियंत्रित अंधियन में पाया गया कि क्रिमजन स्पॉर्टे रेंड वो फिश के आने सभी प्रजातियों के तुलना में अधिक मच्छरों के लार्वा खाए, परक्षण किया गया है और मच्छर नियंत्रन के लिए एक अच्छा उमीदवार भी चुना पांच्वा दोस्तों क्या अब मदुकोष गाए मचली के बारे में जानते हैं मदुकोष काउफिश परिवार और स्ट्राडी साइग सीड्याई से संबंदित है इसे केवल ट्रंग फिश या काउफिश के रूप में जाना जाता है होते हैं इसके नाम इसके अधितिय मदुकोष जैसे पैटन और सिंग के लिए रखा गया है यह पैटन मचली को प्रवाल बित्यों के साथ घुलने मिलने में मदद करता है अधिकांश मदुकोष काउफिश का रंग नीला होता है लेकिन या पीला घ्री या हरा भी हो सकता है किशोर आमत और परवैशकों की तुलना में अधिक रंगिन होते हैं इनके पास कोई पैल्विक पंक नहीं होते हैं और दुमका पंक गोल होता है हनिकॉम गाय फिश में कई संचोधित बोनी तराजू और शिंग है ये सुरक्षा के साधन की रूप में काम करते हैं हनिकॉम क काउफिश को इनकी आँकों के उपर दो रीर और हेक्जागोनल पैटन द्वारा समान मशली से अलग किया चा सकता है अन्य बॉक्स फिश की तुलना में हनिकॉम काउफिश के छोटे उब्रे हुए मों और मांसल होट होते हैं शरीर के अधिक्तम लंबाई 50 सेंटीमिटर है यह प्रजाती पूरे पश्चिमी, अट्लांटिक, केरिबियन शागर और ब्राजिल के पास के पानी में वित्रित की जाती है वे मैक्सिको की अधिकांस खाड़ी में अधनुपस्तित है लेकिन फ्लोरेडा के आसपास आबादी है मदुकोष, गाय, फिश, प्रवाल, बित्यों, समुद्री घास के बिस्तरों और मुहलों के पास गर्म साफ पानी में रहती है यह एक असामाने और सतर्क प्रजाती है यह आम तर पर एकांत होती है लेकिन इसे एक नर और दो मादाओं के तीन के तीन समों में देखा जा सकत है उनके प्रजन के बारे में बहुत कम जान करिये लेकिन एक खुले पाने में संभोग करने के लिए जाने जाते हैं उन्हें जोड़े में सतव पर तैयते हुए अपने युगमकों को मुक्त करते हुए और जल्दी से वापस नीचे तैयते हुए देखा गया है खुद को श हैं उनके आहार में चोड़े शमुद्री अकर्श रुकियर होते हैं जिनमें जींगा स्पॉंज सेवाल ट्यूनिकेट्स और कीड़े शामिल होते हैं तो दोस्तों आज की दी हुई जान करिये अपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर सरूर बताइएगा और मेरे इस व